हलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं डाक्टर अधेश राना आज फिर आज नो एक नए हेल्ट टॉपिक के साथ दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है गठिया यानि की गाउट आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे कि इसका होमेपाथिक इलाज क्या है और यह क्यों ह होता है और इसके सिंट्रम्स क्या हैं तो दोस्तों अपने इस टॉपिक को आगे बढाने से पहले मैं अपने इस हेल्थ यूट्यूप चैनल में आप सब का तहर दिल से स्वागत करता हूं तो दोस्तों अब अपने इस टॉपिक को आगे बढाते हैं और जानते हैं कि गठि वाई विमारी होती क्यों है हमारे सरीर के अंदर यानि की कोशकाओं में जो है निपलियस के अंदर जो है आरन्य और डियन्य पाये जाते हैं जिसके की अंदर प्यूरीन नामत नाइटोजिनस बेसेस पाये जाते हैं और यह नाइटोजिनस बेसेस के जब लाइप साइकल पू करने की activity में किसी तरह का कोई disturbance आ जाता है तो फिर हमारे सरीर के अंदर जो है यूरिक एसीड जो है बहुत तेजी से बढ़ने लगते हैं इसके अंतर कर देखा गया है कि जब ये प्यूरीन हमारे सरीर के अंदर ज्यादा मात्रा में होने लगते हैं तो इसको जो है हमारे सरीर के अंदर जो है एक मिंडल की compound पाये जाते हैं जिसको की हम जो है नाट्रम फास करते हैं यह इंको जो है water soluble करते हैं dissolve करते हैं जिसको की kidney filter करके बाहर कर देती है पर यह सरीर में अगर इनकी कमी हो जाती है तो इसकी वज़े से भी यूरीक एसिड जो हमारे सरीर में बहुत तेजी से बढ़ने लगता है और दूसरा करान होता है कि अगर इनके metabolic activity में जो है किसी तरह का कोई disturbance आ जाता है तो उसकी वज़े से भी हमारे सरीर के अंदर यूरीक एसिड की मातरा बहुत तेजी से बढ़ने लगती है और जब यूरीक एसिड की मातरा बहुत तेजी से बढ़ने लगती है तो यह हमारे जो है सरीर के जो हड़ियां होती है हड़ियों के बीच में जो है जो जोड़ पाया जाते हैं दो हड़ियों के बीच में जैसे जोड़ होते हैं इन जोड़ों के बीच में एक इपिफाइसिस नाम का लेयर पाया जाता है जो की नान वैस्कुलर होता है जिसमें की कोई blood supply नहीं होती है और यह वहाँ पे जाकर के जो है यह यूरिकेसिक क्रिस्टल के रूप में होते हैं और यह इसके उपर जाकर के जो है इन इपिफैसिस यानि की हड़ियों के बीच में जो यह पाई जाती है उसके उपर यह जमा होना शुरू हो जाते हैं जैसा कि यह क्रिस्टल के रूप में होते हैं और यह धीरे धीरे जमते रहते हैं और जमते जमते जो है यह वहाँ पे एक बहुत बड़ी गांड बना लेते हैं और गांड बनाने के बाद जो है वहाँ पे जो है अपने complications जो है create करना शुरू कर जेते हैं जिसकी वज़े से अगर ये काफी लंबे समतक होता है तो वहाँ पे जो है उस हड़ी के जो जोड़ है वहाँ पे जो है तमाम तरह की deformity आती है और symptoms आने शुरू हो जाते हैं उन symptoms में से पहले देखा जाए तो उस जोड़ पे जो है swelling होगी फिर उसके बाद में वहाँ पे redness होगी pain होगा और फिर उसके बाद में वहाँ पे हलका हलका सा गरम सा आपको असास होगा जब आप उसको touch करेंगे लेकिन यह लंबे समय तक process रहता है यानि कि वो जोड जो है अगर ये symptoms के साथ लंबे समय तक रहते हैं तो वहाँ पे जो है tenderness आजाती है यानि कि वहाँ पे एक मुलायमपन भी आजाता है और फिर काफी लंबे समय के बाद जो है वो काफी hard हो जाते हैं और वो जो है काफी टेड़े मिड़े हो जाते है यानि उनके अंदर deformity आ जाती है तो इस तरह के जो है इस process के थुरू जो है ये बीमारी उत्पन होती है और ये symptoms आपको दिखाई देने लगते हैं जो कि खास तोर से गठिया भाई में ये पाए जाता है तो दोस्तों ये process था किसके थुरू जो है ये बीमारी होती है और अब समझ लेते हैं कि ये किन लोगों में ज़्यादा पाए जाने की संभावना है ये उन लोगों में ज़्यादा पाए जाने की संभावना है अर्थाथ ये उनमें ये risk factor ज़्यादा पाए जाता है जिनका की वजन बहुत ज़्यादा हो जिनकों की diabetes हो या फिर BP हो या फिर उनकों किसी तरह की kidney या heart की problem हो या फिर उनकों किसी तरह की family history रही हो तो उसमें ये ज़ो है ज़्यादा उन लोगों में ये पाये जाता है और दूसरी बात जिन लोगों की खाने पीने की life style डिश्टाब होती है खासतर से ऐसे लोग जो लोग की ज़्यादा तर नानवेज खाते हैं और खासतर से उसमें जो है red meat हो गया फिस हो गया जिसमें की protein की मातरा ज़्यादा पाई जाती है अगर वो लोग इस तरह की diet लेते ह है तो उनमें होने के chance से ज़्यादा होते हैं और जो लोग alcohol लेते हैं या high calories diet लेते हैं उनमें यह जो है पाई जाने के ज़्यादा संभावना है तो दोस्तों यह कुछ गाउट से related समझाएं थी जो कि मैंने आपको बताया और अब मैं बताता हूं कि इसको जो है test कैसे किया जा सकता है इसके लिए आप जो है अपना serum urine acid test करा सकते हैं cbc यानि complete blood count करा सकते हैं और जिस हड़ी के जोड के बीच में यह जो है इस तरह की complication यानि कि यह गठिया भाई हो रही है गाउट हो रहा है उसका आप x-ray करा करके देख सकते हैं और फिर उसके बाद में आप किस किसी डॉक्टर से कंसल कर सकते हैं खास तोर से किसी होमेपैथिक डॉक्टर से मिलिए जो कि आपको इसका complete treatment बताएंगे क्योर बताएंगे और लास्ट में आप लोगों से मैं इसकी होमेपैथिक दवाईयां क्या होंगी उसके बारे में चर्चा करता हूं तो दोस्तों होमे सालबल कर देता है और वो किड्नी को जो है किड्नी जो है उसको फिल्टर करके बाहर कर देती है वो जो है नेट्रम फास के नाम से जो होमेपैथिक में एक मेडिसिन आती है जो यहां पे बहुत ही अच्छा कारगर रोल अदा करेगी इस नेट्रम फास का जो है 6X की potency में ज आपको 10-10 मूद सुबह दो पहर साम तीनो टाइम आदे कप पाणी में डाल कर के लेना है तीसरी दवाहीं आती है ACID BENGOEIC का holding और ऊपानी में डाल करके आपको शुबह दो पहर साम तीनो टाइम लेना है यह दवाहीं लेना है और इसके साथ आपको विटामिन D की एक गोली जो की आपको रात को सोते हुए एक गिलास डूट के साथ हफते में सिर्फ एक बार लेना है और यह जो है लगभग यह सारी दावाईयां आपको तीन महीने तक लेना है और तीन महीने में आपका कैसा भी गठिया हो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा अगर यह फिर भी अगर आपको प्रापर रिस्पांस नहीं मिलता है तो आपको किसी डाक्टर से कंसल करने की जरूरत है तो दोस्तों गठिया से रिलेटेड यह कुछ इंफार्मेशन थी जो मैंने आपको सेयर किया और मुझे पूरी उमीद है कि यह इंफार्मेशन आपको काफी इंफार्मेटिव लगी होगी जैसा कि हमारे हाँ लोगों में गठिया बाई यानि की गाउड की बिमारी जदा पाई जाती है उसमें जो यह आपको काफी लापकारी सिद्ध होगी लास्ट में दोस्तों मैं आप सबसे यह रिक्वेस्ट करूँगा कि हर बार की तरह आप लोग मेरे इस वीडियो में अगर नए आये हैं तो आप सब्सक्राइब कर लिजे चैनल को और अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो मेरे इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें लास्ट में आप सब का मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप लोगों ने मेरे इस वीडियो को पूरा देखा